नमश्वर दोस्वों आप शभी का पोहट बहुत श्वगतए दोस्वों परमात्मा ने दे दिया भारी शंगेत अब आपके जयुनकाल में एक चमधकारिक देवी महला से हुगा आपका शंगम जया दोस्वों और इन शे आप शभी के जयुनकाल पोरी तरह परिविर्तित होन दोस्तों आपके मन को मन के हिर्दय को खुश करने वाले शावित होंगे ज़्यादोसों बशरते हम आप शबी से बस यहीं भी निती करेंगे कि दोस्तों वीडियो को आप अंत तक देखेगा जिया दोस्तों जैसे आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तो दोस्तों यह बात आपको शोन में आएगी कि यह वीडियो कितना महत्पुन आप शबी के लिए था जिया दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि यह देव यह महिल ज्रागता का श्रंगम आपकी जुनकाल अब नोगता सद्धार लुसुभी में न। की परमात्मा का यहां भारी हैं लुद्ध को अच्छे कर्म करते हैं जो जब हमारे अच्छे कर्म करते हैं familiar यह धारी शंकेते हैं कि हीमारे अच्छे दिन आने वालेोंष्ट और अब आपका अच्छा शं में आने वालें अच्छा दिन आने वाले हैं तो रिशे में कोई पीक गलति ना करें वहां हर Sаны उन समयों का शही तरीके से शदी प्योग करें जिए दोसों और आज के वीडियो में हम इनी शभी के बारें बात करेंगे कि अब को कौन से गलतियां नहीं करनी है कौन से शही समय पर कौन से सही कारी करने है यह परमात्मा का भारिश शंकेत और यह देवी महिला शेश संगम आप शभी के जुनकाल में कौन-कौन से बड़ी उपलव देली कराने वाले हैं आपको कौन-कौन से नई मोके दिलाने वाले हैं के घर के महल हुए पारिव्य हुन बाद आप शभी को प्राप्त होगा जिए दोस्तों बात करते हैं शुरुआत करते हैं कि बहुत ही अच्छी विचार से बहुत ही अच्छे ग्यान से जो कि दोस्तों आपको प्रें जुनकाल्ब में याद रखने हैं दोस्तों यकीन मानिए इन से आपको बहुत ज्यादा जिसके पास भोजन के शात भूक है विशतर के शात नींद्ध है और धन के शात धर्म है जिए दोसों तो दोस्तों अगर आपको यहाँ अच्छी लगी हूँ यह बातों को आप शमझपाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंट बॉक्स म राधे राधे तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं कि या देवी महिलाशी आपका श्रंगम आप शिव की जुनकाल में कौन-कौन शिव बड़ी बदलाव करने वाले हैं दोस्तों यश्मे कोई भूमे शमंदी खरित परोखत का काम शंपन हो शकता है धर्म कर्म शमंदी कारियों में भी आपकी विसेस यसमय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त योगदान शमाज में भी आपका मान शम्मान और फिर इजद परितिष्टा में भी बड़ो चाहिए दोस्तों किजी खाश प्यक्ति के दोरा ही आपको कुछ नौक्षान यश्मे हो शकते हैं तो दोस्तों यश्मे बेधर होगा कि भारी शमपरकोंशे आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रिस्दिक को कुरोध के बजाए शांती पून तरिके शें दोस्तों यह में आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शी किसी के साथ भी आपका एक मत नहीं होगा इसलिए खुद यह काम को पुरा करने के आप कोशिश करें यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों यदि आप नया घर खेंदना चाहते हैं या फिर नए घर को शिफ्ट करना चाहते हैं तो दोस्तों इन बातों में देरी हो शकती हैं यह में आपको धहरे रखने की आवश्यकता होंगी और इसका प्राद्वर दोस्तों यह सोमे के लिए जो समय होंगे जो अपनी किसी कमजोरी पर भीज़ाइब यहाशिल करने वाले हैं दोस्तों परन्तु आलशो आपिर ज्यादा बोज मस्ती के शमय, समय को यह शमय वश्ट ना करें, यह आपके लिए बैतर होंगी, क्योंकि दोस्तों यह शमय आप जो है अपनी शमताओं का भरपूर उप्यों करने का शमय होगा, तो दोस्तों यह शमय को बिल्कुल ना गवाएं, और अ आपके लिए उसे महोंगी आपको बता दें, कि दोस्तों, यदि आप काम नए तरीके से शुरू करना चाहते हैं, तो उस्षे शमतित निरले लेने के लिए आपको अधिक वक्त यह शमय लग शकता है, परिवार के किसी व्यक्ति के शाथ मद्वेद होने के वज़शे भी शुधारने के वशकता होंगी, जिसे दोस्तों, आपके लिए मन चाहे रिजल्ट पाना आशान होगा, और इसको ब्राहत दोस्तों, यह शमय आपके लिए जय से महोंगे आपको बता दें, कि दोस्तों, यह शमय इमोशनल होने के बजाए, चतुराईव और विरेक्षे आप को काम लेना चाहिए, दोस्तों, भीवेक्ष से लिया हुआ काम आपके पक्ष में होगा, दोस्तों, आपको बदा दें कि किसी इस्तिदार से शमदी, सुब समचार भी सुनने से आपका मन परशन रहेगा, दोस्तों, बटवार शमदी कोई भी कार यह में मजदता से हलोग श पुषक्ति है, इसलिए दोस्तों, यश्में उस पर पुनर विचार आपको करना चाहिए, अत्य अधिक घुष्षा आपके स्वास्त और आपके कार्योंक में हानी का कारण बन र्चकता है, अधि कि अधिक विचार करके आपके बल्चिंता बढ़ा रहे हैं, दोस्तों, किसी की मद्द लेना यश में आपके लिए आवश्य होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर प्रिष्टिती का हल रुने की आप कोशिश करें और यश में आप अच्छी हल भी डून पाएंगे और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए जम पुन कारी शम्पन होज रखता है राज की मामलों में भी केश्वमंदी स्कतियां आपके पक्ष में रहेंगी शाथी दोस्तों दूसरों के मामले में अस्पेक्श ना करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए शाथी दो कोशिज होगी यह में सपल होगी फिर दोस्तों विचारों में शकारतम उनक्ता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यांता होगी फिलाल दोस्तों परिस्ट्रती कठन नहीं है लेकिं दोस्तों यह उतना आशान भी नहीं है शमस्याओं की तरफ अधिक ध्यान दे कर उनको आपके वह विशाय की तो दोस्तों यह में जन सब परकों का दाइरा अधिक विस्तिरत होगा परन्तु अभी वह इपारी गद्विदियों का गंपिरता वपिर बारे की शेयर मुलेकर करना आपके लिए जरूरी होगा दोस्तों शिनियर्श लोगों के साथ समंद्ध खराब न दिरे रखें इसको प्राण दोस्तों यह में अगर आपकी लव लाइब के लिए अर्थात आपके पारिवरिक जिवन की तो दोस्तों यह में घर में शुक्सानती भरा माहौल भी रहेगा जिवन साथी के शाथ अपनी हर युजना शेयर करें यह आपके लिए बैतर होगी उ प्राण दोस्तों आपकी जब भी सूझ बुझ रहेगी तो इसके दोरा आप शबी पैस्तोतियों में विजाई भी हासित करेंगे इसलिए दोस्तों यह में आप अपने वाणियों पर स्यम रखें और किसी भी बात को कटूरता से ना बोलें प्रेम सुमदों में भी आप यह प्रेम सुमदों में गलत फिर्मिया उत्पन हो शकती है इन्हें अपने काम पर हावी नो होने दें यह आपके लिए वैतर होगी और इसको प्राण दोस्तों में अगर आपकी स्वास्तने सहत को लिकर बात करें तो दोस्तों इसमें साद्री कमजोरी और जोड़ों में किश मस्याल आपको परिशान कर सकती है आईरुविदिक इलाज आपके लिए बहुत ही उचित रहेगा तो दोस्तों इन पर आपको इसमें ध्यान देने के आउच्छता होगी यह आपके स्वास्त के लिए बैतर होगी